आज बना रही हूं मक्की की रोटी सरसो का साग अभी ज़स टूठी हूं मैं अभी बच्चे भी सोई हुए है संडे अभी मैं नहीं उठाओंगी और आज चरेंगे थोड़ी क्लिनिंग घर की क्योंकि दिवाली अगले संडे को दिवाली है तो हफ्ता रहा गया बस तो यह देखिए फ्रेंड्स दिवार कितनी साफ होगी इतनी गंदी दिवार होगी थी न लब इसको हर साल हर चे महीने में हर 5 महीने में रिपेर करना पड़ता है तो बहुत आदा टाइम खाती है क्योंकि एक बार इसको उतार ना पड़ता है जो सीमर लगाते हैं ना हम बार फिर उसको इसार के पिर दुस्रां भरना पड़ता है कि इसी तरह से फ्रेंज छी इसको क्लीन करना पड़ता है पर दीवार को क्लीन करना पड़ता है Mega पना तो आघे की मची सर्सों साग साग कोई ववा일 कर्का कर दिया था फटा फट से लगा देंगे तड़का और बनाएंगे रोटी ठीक है फ्रेंट्स मिलती थोड़े देर के बाद फ्रेंट्स सरसो का साग और पालक मैंने एक रहत पहले ही बॉइल कर लिये तो उसके बाद इसको मैश कर दिया अच्छे से फ्रेंट्स मैंने मिक्सी का बस फ्रेंट्स से मसाले डालके साग को कर लेते हैं रेडी व्लॉग में बने रहना जो भी न्यू आता मेरे चानल को सब्स्क्राइब करके जाए कबेंड करें लाइक करें तो ठीक है फ्रेंट्स बनाते हैं साग और मक्के की रोटी झाल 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 फ्रेंड्स साग पक गया था अच्छे से और यह गी मैंने भी सुबह निकाला गहर पे इसी का तड़का लगा दूँगी फ्लसन की गलिया काटके फ्रेंड्स तो लास्ट अचप दे देना तड़के का करना तार में झाला क में नाल प्डेंड्स मुल्न नाल खेंड्स पार्गा गोट अचरों की आप यह गैसा से वचक दूल था कि छोट्ट इसे देनना से औरा शेल कोशब generous. झाल झाल साग हमारा हो गया तो फ्रेंट्स बनके रेडी अब मैं बनाओंगी मक्के की रोटी व्लॉग में बने रहना आपको कैसा लगा मेरा व्लॉग जरूर कमेंट करना मुझे और फ्रेंट्स आप इतने लोग देखते हो कमेंट मुझे कोई नहीं आता एक दो कमेंटी आता है प्ली कैड कर दिया था फ्रेंट्स मैंने अब आटा गूंद की अच्छी तरह से मक्के की रोटी बना लेते हैं और आपको भी मैं बताऊंगी कैसी बनी थी कैसी नहीं फ्रेंट्स सबसे पहले मैंने इनको दी ये डालके मैंने का आप खा के टेस्ट करो और ये कह रहे थे बहुत टेस्टी बना साग और ये देखिए मुझे भी बोड़ने खाने के लिए बट मैंने बोला मैं बाद में खाऊंगी पहले फ्रेंट्स मुझे इतना नहीं था साग और रोटी का मैं बोलती थी सबको मुझे बना के खिला दो कोई बट अब मैं बहुत अच्छे से बना लेती हूँ अब जब भी दिल करें तो बना के खा लिया करूंगी और इनको खिला दिया करूंगी और ये मैंने अपनी थाली डाली है सबसे पहले आपके लिए बाइट निकाली ये देखिए अभी गरम है बहुत जादा और थोड़ा सा घी लगा के न रोटी को थोड़ा घी लगा लेना चाहिए ताकि सॉफ्ट हो जाए तो फ्रेंड्स ये बाइट फटा फट खा के बता दो मुझे कैसा लगा टेस्ट कैसा नहीं और मुझे कमेंट जरूर करना फ्रेंड्स है और ये आपके हिस्टे की बाइट मैं ही खा लूँगी साग रोटी तो फ्रेंड्स आपको खिला दी यब आप मिठाई खा लो फ्रेंड्स मैं जादा लंबा व्लॉग नहीं बनाओंगी तो इसी साथ मैं व्लॉग एंड्स करती हूं मिलती हूं कल बाइ फ्रेंड्स बाइ